नमस्कार बच्चों, मैं Savita Devi, सहायक अध्यापिका, राजकीय इंटर कॉलेज नोएडा, गौतम बुद्ध नगर से। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा बारह के अंतर्गत जो उप विषय है कथा भारती और प्रकरण है हमारा आज का Panchlight, जिसके रचनाकार हैं फणीश्वरनाथ रेणु। बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के अंतर्गत एक नई पहल का प्रारंभ किया गया है, जिसमें हम ऑनलाइन कक्षाओं के माध्यम से आपसे जुड़ने का प्रयास कर रहे हैं। आशा है ये प्रयास हमारा आपको काफ़ी रुचिपूर्ण लगेगा। लॉकडाउन के नियमों का पालन करते हुए मैं आशा करती हूँ कि आप अपने घरों में स्वस्थ और प्रसन्नता से होंगे और आज के प्रकरण को हम आगे बढ़ाते हुए देखेंगे Panchlight कहानी। बच्चों, कहानी के विषय में सुनने से आपके अंदर ज़रूर एक प्रसन्नता का भाव जागृत हुआ होगा। कहानी आपने अपने माता-पिता, अपने दादी नानी से अवश्य ही ज़रूर सुनी होगी और कहानियाँ सुनते ही आपके मन में प्रसन्नता के साथ एक आनंद का भाव भी जागृत होता है, जिससे आपको लगता है कि आज कुछ नया सीखने को मिलेगा। तो ऐसे ही एक कहानी हम यहाँ प्रस्तुत करेंगे, लेकिन कहानी प्रस्तुत करने से पहले बच्चों हम उससे जुड़े कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों के विषय में भी जान लेंगे। एक संक्षिप्त परिचय हम कहानी के विषय में देखेंगे, कहानियाँ क्या होती हैं। बच्चों, कहानियाँ जहाँ एक तरफ बुद्धिमत्ता और ज्ञान के विकास में मदद करती है, वहीं दूसरी तरफ एक विशेष कालखंड की समय सीमा, उस कालखंड की विशेषताओं को, भाषा शैली को, रहन-सहन को और पात्रों से भी हमें परिचित कराती है। उसका सजीव चित्रण कहानी में हमें देखने को मिलता है। तो कहानी के महत्वपूर्ण तथ्यों के विषय में हम देखेंगे, जिसमें हम महत्वपूर्ण बिंदुओं को देखेंगे, जिसमें कहानी का क्या अर्थ है, कहानी की क्या परिभाषा है, कहानी कैसी होती है, कहानी के कैसे वर्गीकरण होता है और कहानी पढ़ने का महत्व क्या है, इसके विषय में हम देखेंगे। चलिए बच्चों देखते हैं। कहानियों के महत्वपूर्ण तथ्यों में हम देखेंगे बच्चों, कहानी आधुनिक हिंदी साहित्य की एक लोकप्रिय, जीवंत और साहित्यिक विधा है। सशक्त, लोकप्रिय, जीवंत साहित्यिक विधा है। जीवंत साहित्यिक विधा का मतलब होता है कि आज भी जो जीवित है, जिंदा है, जिसे आज भी प्रचलन में लिया जाता है। तो कहानियाँ जैसे सदियों पहले चलती थी, वैसे ही आज भी उसी प्रकार मनमोहक और सुंदर रूप से प्रस्तुत होती चली आ रही हैं। इसलिए कहानियों को जीवंत साहित्यिक विधा कहा गया है। कहानियों की परिभाषा के अंतर्गत हम देखेंगे कहानी की क्या परिभाषा है। कहानी एक लघु वर्णनात्मक रचना है जिसमें वास्तविक जीवन को कलात्मक रूप में प्रस्तुत किया जाता है और यह भावात्मक रूप से प्रभाव डालने वाली छोटी किंतु मनोरंजक गद्य विधा है। कहानियाँ कलात्मक होती हैं, उसमें बहुत सारे आ, हम लोग भाव डालते हैं, बहुत सारे तरीके से हम उसको प्रस्तुत करते हैं कलात्मक तरीके से, ताकि वो सुनने में सुंदर लगे, थोड़ा सा रुचिपूर्ण लगे। और साथ ही साथ बच्चों ये हमारे मस्तिष्क पर भावात्मक रूप से प्रभाव डालती है और बहुत ही मनोरंजक गद्य विधा है। कहानियों के तत्व हम देख लेंगे बच्चों। आपके पाठ्यक्रम में जो महत्वपूर्ण प्रश्न एक आता है कि कहानी की समीक्षा कीजिए कहानी के तत्वों के आधार पर, तो कहानी जब लिखी जाती है तो उसके कुछ महत्वपूर्ण अंग या तत्व होते हैं। जैसे मनुष्य शरीर निर्मित होता है कुछ महत्वपूर्ण तत्वों से, जो पंच तत्व हैं, क्षिति जल पावक गगन समीरा। उसी प्रकार कहानी को निर्मित करने के लिए, उसका शारीरिक रूप संगठित करने के लिए बच्चों कुछ महत्वपूर्ण तत्व निर्धारित किए गए हैं। ये महत्वपूर्ण तत्व हैं, देखिए छह प्रकार के महत्वपूर्ण तत्व हैं जिनके आधार पर हम संपूर्ण कहानी की समीक्षा करते हैं, ठीक है। और सम, समीक्षा के पश्चात हम ये बताते हैं कहानी सफल हुई है या असफल है, कहानी सही है या नहीं सही है, ठीक है। पहला महत्वपूर्ण तत्व है बच्चों कथानक। किसी कहानी के कथानक को देखकर, कथानक का अर्थ होता है कथा संक्षेप, कहानी का सार, ठीक है। किसी कहानी के सार को पढ़कर ही हम समझ लेते हैं कहानी कितनी अच्छी है या अच्छी नहीं है। यदि कथानक मजबूत होता है, कथानक मनोरंजक होता है, उत्साहवर्धक होता है, जिज्ञासा से पूर्ण होता है, तो कहानी अंत में सफल मानी जाती है, ठीक है। दूसरा है बच्चों पात्र एवं चरित्र चित्रण। किसी कथा में महत्वपूर्ण जो अंग होते हैं वो पात्र एवं चरित्र चित्रण होते हैं। जैसे आप कोई मूवी देखते हैं, आप कोई फिल्म देखते हैं, तो उस फिल्म में आप ये देखते हैं कि कहानी या उस फिल्म की जो पूरी कहानी है उस कहानी के आधार पर पात्र कितने मजबूत हैं। यदि पात्र मजबूत हैं, पात्रों का भावात्मक पात्रों का तरीका सही है, पात्र मजबूत तरीके से प्रस्तुत किए गए हैं, तो वो कहानी या वो मूवी आपको बहुत पसंद आती है। इसलिए यहाँ पे भी कहा गया है पात्र और चरित्र चित्रण किसी कहानी के लिए बेहद महत्वपूर्ण अंग माने गए हैं। अगला अंग है बच्चों कथोपकथन या संवाद, ठीक है। कथोपकथन या संवाद में ये बताया जाता है कि कहानी के जो, इसको अगर अगर हम समझने का प्रयास करें तो हम कह सकते हैं डायलॉग्स, ठीक है। कहानी के जो डायलॉग्स हैं, कहानी की जो संवाद है, कहानी के जो बोली है, कहानी का जो अंग है महत्वपूर्ण, वो है कथोपकथन या संवाद। यदि कथोपकथन और संवाद सजीव नहीं होगा, जिज्ञासावर्धक नहीं होगा, उत्साहवर्धक नहीं होगा, जो आपके अंदर मनोरंजन उत्पन्न करे, आपके अंदर रोमांच उत्पन्न करे, तो वो कहानी सफल मानी नहीं जाएगी। इसलिए कहा गया है किसी कहानी का कथोपकथन या संवाद बहुत महत्वपूर्ण होता है। यह भी किसी कहानी को सफल बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ठीक, अगला महत्वपूर्ण तत्व है बच्चों देश काल एवं वातावरण। ठीक है, कहानी किसी एक देश काल एवं वातावरण को अपने अंदर समेटे होती है, एक समय सीमा को अपने अंदर समेटे होती है। जैसे पद्मावत आपने मूवी देखी होगी, तो पद्मावत कहानी में, पद्मावत पिक्चर में आपने देखा होगा कि एक देश काल एवं वातावरण को समग्र रूप से अपने अंदर समाहित करते हुए वो कहानी चलती है। तो इसी प्रकार से प्रेमचंद्र की बहुत सी कहानियों में आपने देखा होगा, बहुत सी कहानियों में आपने गाँव के चित्रण देखे होंगे, बहुत सी कहानियों में आपने ज़मींदारी प्रथा का भाग देखा होगा। तो उसमें बहुत सारे तत्वों में दिखाया गया है कि एक समय विशेष के आधार पर कहानी लिखी जाती है और वो समय विशेष उस कहानी को मनोरंजक और सफल बनाने में बेहद महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ठीक है, अगला भाषा शैली। बच्चों, भाषा अगर सशक्त ना हो, भाषा यदि मजबूत ना हो किसी कहानी की, तो कहानी का कथानक चाहे कितना ही रुचिपूर्ण क्यों ना हो, कितना ही अच्छा क्यों ना हो, लेकिन वो कहानी सफल नहीं हो सकती यदि उसकी भाषा शैली सहज, सुबोध और सरल नहीं होगी। जो आम जन तक आसानी से पहुँचे, वो कहानी आसानी से लोग पढ़कर समझ पाएँ, तभी वो कहानी सफल मानी जाएगी। यदि कहानी का भाषा, कहानी की भाषा मुश्किल होगी, कठिन होगी, तो हम उस कहानी को समझ पाने में असमर्थ होंगे और हम उस कहानी को आधी अधूरी छोड़ देंगे। इसका कारण मतलब ये है कि हम उस कहानी में अपनी रुचि नहीं दिखा रहे हैं क्योंकि उसकी भाषा कठिन है। अगला है बच्चों उद्देश्य। ठीक है, आप जैसे कि जानते हैं, आपने कहानियाँ सुनी होंगी बचपन से ही और अब भी सुनते आए होंगे किसी न किसी से। हर कहानी किसी न किसी उद्देश्य को अपने साथ लेकर चलती है। ठीक है, पीढ़ी दर पीढ़ी ये कहानियाँ हमारे जीवन में प्रभाव डालती हैं हम पर और किसी विशेष उद्देश्य के साथ हमारे जीवन को सारगर्भित बनाती हैं और हमें जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ न कुछ सिखाती हैं। तो ये उद्देश्य बच्चों, किसी कहानी का उद्देश्य बहुत महत्वपूर्ण होता है कहानी कला की दृष्टि से। यदि हम उसकी समीक्षा करते हैं तो अंत में हम ये ज़रूर पूछते हैं कि हमने इस कहानी से क्या सीखा। देखिए बच्चों, कहानी का वर्गीकरण तीन भागों में कहानी को विभाजित किया गया है। ठीक है, कि पहली घटना प्रधान कहानी, दूसरी मनोवैज्ञानिक प्रधान कहानी और तीसरा चरित्र प्रधान कहानी। जब किसी चरित्र के इर्द गिर्द पूरी कहानी घूमती हुई नजर आती है, वो चरित्र उस कहानी का महत्वपूर्ण किरदार होता है, तो वो कहानी चरित्र प्रधान कहानी कहलाती है। घटना प्रधान कहानी में किसी घटना को महत्व दिया जाता है और मनोवैज्ञानिक कहानी में मनोवैज्ञानिक भावों को महत्व दिया जाता है, जैसे क्रोध है, ईर्ष्या है, ठीक है, जैसे हमने पढ़ा होगा ईर्ष्या तू ना गई मेरे मन से, ठीक है, तो ये सब जो भाव हैं वो मनोवैज्ञानिक कहानी के अंतर्गत आते हैं। कहानी क्यों महत्वपूर्ण है हमारे जीवन में, महत्व भी देख लेंगे बच्चों हम। कहानी का महत्व में देखेंगे, कहानी के माध्यम से मनुष्य में संकल्प, विवेक, तर्क, कल्पना शक्ति की वृद्धि होती है, ठीक है। जैसा कि मैंने पहले पीछे भी बताया आपको कि कहानी मनुष्य को कुछ न कुछ सिखाने में सहायक होती है और उसके बुद्धिमत्ता और ज्ञान के विकास में मदद करती है, ठीक है। दूसरा, मानव जीवन के क्रमिक विकास का साधन है कहानी। पीढ़ी दर पीढ़ी हम कहानियों के माध्यम से कुछ न कुछ सीखते हैं। बचपन से लेकर बड़े होने तक हम कहानियों के माध्यम से कुछ न कुछ सीखते रहते हैं, तो क्रमिक विकास का भी साधन कहानी है। चरित्र प्रधान और प्रेरणादायक कहानी, ठीक है, मनुष्य के चरित्र के निर्माण में, उसे प्रेरणा देने में कहानियाँ बहुत महत्व रखती हैं, ठीक है। कहानियों की किस किस प्रकार की विधियाँ होती हैं, कैसे कैसे हम कहानियाँ सुनते हैं, समझते हैं, उनके विधि भी हम यहाँ देख लेंगे। वार्तालाप विधि, दूसरा चरित्र चित्र विधि, प्रश्नोत्तर विधि, कहानी कथन विधि, गहन अध्ययन प्रणाली विधि और अधूरी कहानी पूर्ति प्रणाली विधि, ठीक है। बच्चों, हमने कहानी के विषय में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हम देखे हैं जो बच्चों परीक्षा के दृष्टिकोण से तो महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन कहानी को समझने के लिए, कहानी के विषय में जानने के लिए हमें कहानी के वो अंग, कहानी का वो महत्व देखना बहुत महत्वपूर्ण था, ठीक है। अब हम देखेंगे बच्चों, जब कहानी के रचनाकार हैं फणीश्वर नाथ रेणु। फणीश्वर नाथ रेणु जो आंचलिक कथाकार, हिंदी साहित्य के आंचलिक कथाकारों में सर्वश्रेष्ठ स्थान पर स्थापित हैं, ठीक है। उनके जीवन परिचय के विषय में हम देख लेंगे, क्योंकि बच्चों परीक्षा के दृष्टिकोण से यह बहुत महत्वपूर्ण नहीं है, परीक्षा में इनका जीवन परिचय नहीं आता है, लेकिन फिर भी इनके विषय में आगे जब आप प्रतियोगिता परीक्षा में भाग लेंगे, जब प्रतियोगिता परीक्षा में बैठेंगे आप, तो उस संदर्भ में ये अत्यधिक महत्वपूर्ण माने जाते हैं, ठीक है। इनकी रचनाएं आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण हैं, उनके विषय में हम आगे चर्चा करेंगे, ठीक है। इनके जीवन परिचय को हम देखेंगे बच्चों। फणीश्वर नाथ रेणु 4 मार्च 1921 को बिहार के अररिया जिले में फारबिसगंज के पास औराही हिंगाना नामक गांव में हुआ था। उस समय यह पूर्णिया जिले में था। उनकी शिक्षा भारत और नेपाल में हुई। प्रारंभिक शिक्षा फारबिसगंज और अररिया में पूरी करने के बाद रेणु जी ने मैट्रिक नेपाल से, मैट्रिक बच्चों कक्षा 10 की परीक्षा इन्होंने नेपाल के विराटनगर विराटनगर आदर्श विद्यालय से कोयराला परिवार में रहकर की, ठीक है। इसके बाद इन्होंने इंटरमीडिएट काशी हिंदू विश्वविद्यालय से 1942 में की, जिसके बाद वे स्वतंत्रता संग्राम में कूद पड़े। बाद में 1950 में उन्होंने नेपाली क्रांतिकारी आंदोलन में भी हिस्सा लिया और परिणाम स्वरूप नेपाल में जनतंत्र की स्थापना हुई, ठीक है। इन्होंने बहुत सहयोग उसमें दिया। सन उन्नीस सौ बावन और उन्नीस सौ तिरपन के समय में वे भीषण रूप से रोगग्रस्त रहे और इस रोगग्रस्त होने के कारण उनके अंदर साहित्य के प्रति रुझान बढ़ने लगा, ठीक है। और जिसके बाद लेखन की ओर उनका झुकाव हुआ। उनके इस काल की झलक उनकी कहानी तबे एकला चालो, बहुत महत्वपूर्ण कहानी है इनकी, उसमें दिखाई देता है। उन्होंने हिंदी में आंचलिक कथा की नींव रखी। बच्चों आंचलिक कथा के विषय में मैं थोड़ी देर बाद आपको बताती हूँ, ठीक है। सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय एक समकालीन कवि थे इनके और इनके परम मित्र थे। इनकी कई कहानियों और रचनाओं में कटिहार के रेलवे स्टेशन का उल्लेख मिलता है। जैसे इनकी कहानियों में बिहार के पूर्णिया जिले की चर्चा बहुत ज़्यादा हुई है, उसी प्रकार इनकी कई रचनाओं में बिहार के कटिहार रेलवे स्टेशन का भी उल्लेख मिलता है। सन 1977 में 11 अप्रैल को अपने दायित्वों को निभाते हुए इन्होंने चीर निद्रा ले ली। कहने का तात्पर्य इनके 1977 में मृत्यु हो गई। बच्चों जीवन परिचय हमने संक्षिप्त रूप में देखा, अब हम देखेंगे इनकी रचनाओं को, ठीक है। इनकी उपन्यास और कृतियाँ। रेणु जी की जितनी ख्याति हिंदी साहित्य में अपने उपन्यास मैला आंचल से मिली है, उसकी मिसाल मिलना दुर्लभ है। मैला आंचल बच्चों बहुत ही महत्वपूर्ण रचना इनकी मानी जाती है, जिसमें इन्होंने उस समय की स्थिति का वर्णन किया है और बहुत हिंदी साहित्य में एक अनमोल धरोहर के रूप में जानी जाती है, ठीक है, जिसमें आंचलिकता का पूरा स्वरूप प्रदर्शित किया गया है, ठीक है। इन्होंने इस उपन्यास के प्रकाशन ने इन्हें रातों रात हिंदी के एक बड़े कथाकार के रूप में प्रसिद्ध कर दिया। कुछ आलोचकों ने इसे गोदान के बाद हिंदी का दूसरा सर्वश्रेष्ठ उपन्यास बताने की भी कोशिश की है, ठीक है। हालांकि विवाद भी कम नहीं खड़े हुए, क्योंकि गोदान प्रेमचंद्र उपन्यास के सम्राट माने जाते हैं और गोदान से मैला आंचल की तुलना करना हिंदी साहित्य के आलोचकों के लिए कम बड़ी बात नहीं थी, ठीक है। तो उनकी प्रसिद्धि से जलने वालों ने इसे सीतानाथ बादुरी के बंगला उपन्यास धोधई चरित मानस की नकल बताने की कोशिश की, लेकिन सत्य तो बेटा सत्य ही होता है। समय के साथ ये सारे झूठे दावे खत्म होते चले गए और समय के साथ इस तरह के झूठे आरोप ठंडे पड़ते गए और हिंदी साहित्य में आंचलिक उपन्यासकार के रूप में फणीश्वर नाथ रेणु स्थापित किए गए। इसके आगे बच्चों हम इनकी रचनाएं देखेंगे संक्षिप्त रूप में, लेकिन बहुत महत्वपूर्ण रचनाएं परीक्षा के दृष्टिकोण से, प्रतियोगिता परीक्षाओं के दृष्टिकोण से आपको इन्हें बहुत अच्छे से याद रखना है। उपन्यास हम देखेंगे बच्चों इनके। मैला आंचल महत्वपूर्ण उपन्यास, परती पर कथा, जुलूस, दीर्घ तपा, कितने चौराहे, पलटू बाबू रोड। इनकी महत्वपूर्ण कहानियों में मारे गए गुलफाम, जिस पर बच्चों तीसरी कहानी नामक फिल्म बनी थी, तीसरी कसम नामक फिल्म बनी थी, एक आदिम रात्रि की महक, लाल पान की बेगम, Panchlight, तबे एकला चालो रे, ठेस, संवदिया, ठीक है। Panchlight जिसके विषय में आज हम लोग पढ़ेंगे बच्चों। रिपोर्ताज देखिए, फणीश्वर नाथ रेणु रिपोर्ताज लेखक भी माने गए हैं, ठीक है। देखिए महत्वपूर्ण रिपोर्ताज इनके, धन जल ऋण जल, नेपाली क्रांति कथा, वन तुलसी की गंध, श्रुत अश्रुत पूर्वी। बच्चों इनकी कृतियां हमने संक्षिप्त रूप में देखी, इनकी लेखन शैली भी हम देखेंगे। इन्होंने अपनी कथा में, अपनी कहानियों में, अपने उपन्यासों में किस प्रकार की लेखन शैली चलाई है। तो इनकी महत्वपूर्ण लेखन शैलियों में वर्णनात्मक लेखन शैली थी, जिसमें पात्र के प्रत्येक मनोवैज्ञानिक सोच का विवरण लुभावने तरीके से किया गया। पात्रों का चरित्र निर्माण काफ़ी तेजी से होता था, क्योंकि पात्र एक सामान्य सरल मानव मन के प्रायः अतिरिक्त और कुछ नहीं होता था। इनकी लगभग हर कहानी में पात्रों की सोच घटनाओं से प्रधान होती थी। एक आदिम रात्रि की महक इसका एक महत्वपूर्ण और सुंदर उदाहरण है। रेणु की कहानियों और उपन्यासों में उन्होंने आंचलिक जीवन के हर धुन, हर गंध, हर लय और हर ताल, हर सुर, हर सुंदरता और हर कुरूपता को बड़े ही सजीवता से शब्दों में बांधने की सफल कोशिश की है। उनकी भाषा शैली में एक जादुई सा असर है जो पाठकों को अपने साथ बांध कर रखता है। रेणु एक अद्भुत किस्सागो थे, ठीक है, अद्भुत तरीके की से किसी भी कथा को ऐसे सुनाते थे कि सुनने में वे मनोरंजक के साथ साथ जिज्ञासावर्धक भी होती थी। तो एक अद्भुत किस्सागो उन्हें कहा जाता है जो किसी साधारण सी कहानी को भी बड़े ही सुंदर तरीके से प्रस्तुत करें। उनकी रचना पढ़ते समय ऐसा लगता था मानो कोई कहानी सुना रहा हो। ग्राम्य जीवन के लोकगीतों का उन्होंने अपनी कथा साहित्य में बड़ा ही सर्जनात्मक प्रयोग किया है। इनके लेखन को देखकर प्रेमचंद्र की सामाजिक यथार्थवादी परंपरा को आगे बढ़ाने का श्रेय इन्हें दिया गया और इन्हें आज़ादी के बाद का प्रेमचंद्र की संज्ञा भी दी गई।
अपनी कृतियों में उन्होंने आंचलिक पदों का बहुत प्रयोग किया है। आते हैं बच्चों हम पाठ परिचय पे। जैसे मैंने आपको बताया आंचलिक, ठीक है, मैंने कहा था आपको आगे बताएंगे, आगे हम चर्चा करेंगे इस पर आंचलिक क्या होता है। बच्चों आंचलिक किसी अंचल विशेष को कहा जाता है, अंचल किसी एक क्षेत्र विशेष को कहा गया है, ठीक है। आंचलिक के अंतर्गत उस क्षेत्र विशेष की समस्त विशेषताओं को समाहित किया गया है, जिसमें वहाँ की भाषा, वहाँ का रहन-सहन, वहाँ की संस्कृति, वहाँ का बोलचाल, हर कुछ वहाँ की जो है विशेषताओं का समायोजन आंचलिक में किया जाता है, आंचलिक कहानियों में किया जाता है। तो हम जो आज कहानी पढ़ रहे हैं बच्चों Panchlight, वह भी फणीश्वरनाथ रेणु द्वारा लिखी गई एक श्रेष्ठ आंचलिक कहानी है, ठीक है, जिसके विषय में पाठ परिचय में हम देखेंगे कहानी का क्या सार है, कहानी में क्या कहना चाहता है लेखक और कहानी को हम कैसे समझेंगे, कहानी में किस तत्व को महत्वपूर्ण दिखाया गया है और कहानी का क्या उद्देश्य है, ठीक है। चलिए आइए देखते हैं। Panchlight एक आंचलिक कहानी है। मैंने आंचलिक के विषय में बच्चों आपको बताया अभी। Panchlight एक आंचलिक कहानी है। Panchlight ये चित्र देखकर आप पता कर पा रहे होंगे, बहुत पहले इसका प्रयोग किया जाता था, आज भी भारत के बहुत से गांवों में इसका उपयोग किया जाता है, इसको प्रयोग में लाया जाता है। तो ये चित्र देखकर आप समझ पा रहे होंगे Panchlight किसे कहा जाता है, जिसे पेट्रोमैक्स भी कहा जाता है, ठीक। ग्रामीण अंचल का सजीव व मनोवैज्ञानिक चित्रण इस कहानी के माध्यम से किया गया। किस प्रकार गांव के भोले भाले लोगों का मन होता है, लेखक ने उनके भोले भाले स्वरूप को अपने शब्दों के माध्यम से, अपनी वाणी के माध्यम से सजीवता से उकेरने का प्रयास किया है। Panchlight की खरीदारी ग्रामीण समाज में जाति के मान सम्मान का प्रतीक बना। कैसे? जाति के मान सम्मान का प्रतीक Panchlight कैसे बना, इस कहानी के माध्यम से हम देखेंगे। दूसरा, तीसरा, कहानी के माध्यम से ग्राम सुधार करते हुए सामाजिक परिस्थितियों पर भी प्रकाश डाला गया है। ग्रामीण जीवन की सामाजिक परिस्थितियां कैसी हैं और ग्रामीण जीवन में किस प्रकार सुधार की आवश्यकता है, इसको भी लेखक ने दिखाने का, दर्शाने का प्रयास किया है। आपसी वैमनस्य, झूठी शान शौकत का दिखावा तथा रूढ़िवादिता का सफल चित्रण भी इस कहानी के माध्यम से किया गया है। किस प्रकार गांव के लोग, गांव के अलग-अलग पंच, अलग-अलग टोले के लोग अपनी झूठी शान शौकत के पीछे दूसरे लोगों को मजाक में लेते हैं, मजाक उड़ाते हैं उनका और अपनी शान शौकत को श्रेष्ठ बताते हैं। इसका भी बड़ी ही सजीवता से प्रस्तुति यहाँ पे की गई है।
ग्रामवासियों के भोलेपन एवं स्वच्छ हृदय को लेखक ने दर्शाया है कहानी में। और अंतिम परिचय है बच्चों, आवश्यकता कैसे संस्कारों और निषेध को अनावश्यक सिद्ध कर देती है। कैसे बड़ी बड़ी ज़रूरतें इंसान की जो वस्तुएँ हैं, इंसान की जो अनावश्यक चीज़ें हैं, उनको भी आवश्यक बना देती हैं। जो गलत तत्व हैं, उनको भी कैसे गुणवान और अच्छा बना देती है, इस कहानी के माध्यम से ये प्रदर्शित किया गया है। आइए बच्चों, कथा का हम सार देखेंगे और कहानी चूँकि बहुत बड़ी है, पूरी कहानी की प्रस्तुति यहाँ नहीं की जा सकती, इसलिए कथा को संक्षेप में मैं यहाँ पे सुनाऊँगी आपको और उस कहानी को सुन करके आप समझने का प्रयास कीजिएगा। देखिए बच्चों, Panchlight एक हिंदी कहानी है जिसके लेखक फणीश्वर नाथ रेणु हैं और यह कहानी रेणु जी के संग्रह ठुमरी से संकलित है। यह आंचलिक कहानियों की श्रेणी में एक महत्वपूर्ण प्रमुख कहानी मानी जाती है। यह कहानी 1950 से 1960 के मध्य लिखी गई थी और बिहार और उत्तर प्रदेश के बहुत सारे जिलों में या उत्तर प्रदेश के पाठ्यक्रम में इसे महत्वपूर्ण रूप से शामिल किया गया है। आइए हम कहानी को देखेंगे, कहानी को समझने का प्रयास करेंगे संक्षेप रूप में। कहानी बच्चों प्रारंभ होती है बिहार के एक ग्रामीण परिवेश के इर्द गिर्द घूमती कहानी है। यह प्रारंभ होती है बिहार के पूर्णिया जिले में, जहाँ पर एक गांव है और उस गांव में रहने वाली विभिन्न टोलियां हैं, जिसमें एक टोली है महतो टोली। महतो टोली के अलावा अन्य सभी टोलियों के पास अपनी जीवन यापन से संबंधित उपयोगी वस्तुएं पाई जाती हैं, लेकिन महतो टोली के पास जैसे दरी, जाजिम, ठीक है, पेट्रोमैक्स आदि। महतो टोली के पास पेट्रोमैक्स नहीं था, Panchlight नहीं था, तो उन्होंने बहुत समय से दंड जुर्माने की जो जमा राशि है उस जमा राशि को इकट्ठा करके रामनवमी के मेले से उन्होंने पेट्रोमैक्स खरीदने की सोची। ठीक है, पेट्रोमैक्स लेने के बाद पेट्रोमैक्स की को जलाने से पहले उन्होंने उसकी पूजा करने के लिए जो बचे हुए पैसे थे उन पैसों से उन्होंने कुछ पूजा की सामग्री खरीदी। पेट्रोमैक्स लेकर के जैसे ही गांव की तरफ बढ़े, गांव के बामन टोली के एक व्यक्ति ने महतो टोली के पंच को टोक दिया कि क्या लेकर आए हो, लालटेन लाए हो? ठीक है, तो महतो टोली के जो पंच हैं, सरपंच हैं, उन्होंने कहा आगे चलकर, आगे बढ़कर कि बामन टोली के लोग तो अपने घर की डिबरी बतिया को भी, बच्चों डिबरी बतिया का प्रयोग किया गया है, आंचलिकता को पूर्ण रूप से उभारने का प्रयास शब्दों के माध्यम से किया गया है कि वो अपने डिबरी बतिया को भी जो है पेट्रोमैक्स कहेंगे और हमारे पेट्रोमैक्स को भी लालटेन कह रहे हैं। गुस्से में आकर सरपंच ने ऐसा कहा। ठीक है, और धीरे धीरे वो अपने घर की तरफ बढ़ते हैं और घर के पास पहुंचकर, घर पे पहुंचकर उन्होंने आंगन में पेट्रोमैक्स रखा और अपनी पत्नी से कहा कि आज शाम को इसे जलाने से पहले इसकी पूजा का प्रबंध करो। ठीक है, और आज लालटेन की रोशनी में ही कीर्तन होगा।
समस्त गांव के लोग, महतो टोली के व्यक्ति, बूढ़े बच्चे प्रसन्नता से झूमने लगे, ठीक है, आनंद से विभोर होकर के भागते दौड़ते चले आए, एक दूसरे से चिल्लाते हुए, कहते हुए कि चलो चलो हमारा पेट्रोमैक्स आया है। गुलरी काकी सभा में ही गीत गुनगुनाने लगती हैं और बड़ी ही प्रसन्नता से झूमने लगती हैं। अब जैसे जैसे समय बीतता है, शाम होने को आती है, किसी ने भी आज अपने घर में बत्ती तक नहीं जलाई थी, दिया तक नहीं जलाया था और उन्हें ये लगा था कि आज तो हम पेट्रोमैक्स की रोशनी में बैठेंगे और गीत गाएंगे, कीर्तन करेंगे। लेकिन जैसे जैसे समय बीता, कुछ देर बाद पता चलता है कि पेट्रोमैक्स किसी को भी जलाने नहीं आता है, ठीक है। गांव के उस पंच, उस टोले में कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जो पेट्रोमैक्स जला ले। और आपस में खुसुर फुसुर चर्चा प्रारंभ हो जाती है कि पेट्रोमैक्स जलाने नहीं आता था तो लेने की क्या आवश्यकता थी। लेकिन सरपंच अंदर ही अंदर परेशान हो रहे थे, मन में वो बहुत ही विचलित स्थिति में थे कि कैसे पेट्रोमैक्स जलेगा और यदि पेट्रोमैक्स नहीं जलेगा तो अंत में सभी लोगों के सामने, गांव के अन्य लोगों के टोले के सामने हमारी बेइज्जती हो जाएगी, हमारा अपमान हो जाएगा, हमारा मान समाप्त हो जाएगा उनकी नज़रों में। ऐसा नहीं था कि गांव में कोई पेट्रोमैक्स जलाने वाला नहीं था, लेकिन फिर भी उस पेट्रोमैक्स को अन्य लोगों के माध्यम से जलाने का सरदार ने आज्ञा प्रदान नहीं की। जलाने की आज्ञा प्रदान नहीं करने के कारण वो पेट्रोमैक्स वैसे ही पड़ा था और यह सोचकर प्रदान नहीं की आज्ञा कि आगे भविष्य में ये लोग जो है हमारी अवहेलना करेंगे, हमारा अपमान करेंगे। तो ऐसी ही चर्चा चलती रहती है और कुछ देर बाद मुनरी कहती है अपनी सहेली कनेली से कि जाकर सरदार से कहो गोधन Panchlight जलाना जिसे आता है। गोधन Panchlight को बार लेगा, गोधन Panchlight को जला लेगा। गोधन की बात कनेली जाकर सरदार से बताती है। सरदार कहते हैं कि ठीक है, गोधन को बुलवाया जाए, अगर गोधन Panchlight जला लेगा तो हमारी जाति का मान सम्मान बचा रहेगा, हमें दूसरों के सामने मजाक की स्थिति में नहीं खड़ा होना पड़ेगा। तो गोधन को बुलवाया जाता है। गोधन यह कहकर आने से इनकार कर देता है कि पंचों की क्या प्रतीत, कल को यदि कोई कल कर्जा कब्जा खराब हो जाए तो मुझ पर फिर दंड जुर्माने की राशि लगा दिया जाएगा। गोधन बच्चों वो व्यक्ति गांव का जो दूसरे गांव से आकर इस गांव में बसा था और पंचों को उसने पाँच सुपारी तक खाने के पैसे नहीं दिए थे। पंच पहले ही उससे नाराज़ थे और मुनरी को देखकर गोधन सिनेमा का सलम सलम वाला, सनम सनम वाला गीत गाता था। सलम सलम शब्द प्रयोग किया गया है बच्चों ताकि आंचलिकता दिखाई जा सके, ठीक है। तो गुलरी काकी जो मुनरी की माँ है उसने पंचों से जाकर शिकायत कर दी कि गोधन जो है मुनरी को देखकर गीत गाता है, इसलिए इसे बाहर कर दिया जाए, इसे टोले से निष्कासित कर दिया जाए। तो गोधन को टोले से निष्कासित कर दिया जाता है, लेकिन समय आने पर गोधन को बुलाया जाता है। गोधन बड़ा ही होशियार लड़का था और उसने क्या किया, स्पिरिट ना होने के बावजूद भी गरी के तेल के माध्यम से Panchlight को जला दिया और Panchlight के जलते ही समस्त गांव के उस टोले के लोग जो है प्रसन्नता से झूम उठे। उम्मीद की एक नई किरण जो उन्होंने अपने मन में जगा रखी थी वो जल उठी और बड़े ही प्रसन्नता से उन्होंने उस Panchlight की रोशनी में कीर्तन किया और जयकारे का घोष किया। और इसी के साथ बच्चों ये कहानी यहीं समाप्त होती है। और कहानी के समाप्ति पर आप ये ज़रूर जानना चाहेंगे कि कहानी का उद्देश्य क्या है। एक बार यहाँ जो कहानी लिखी हुई है हम इसे पढ़ेंगे और कहानी का एक लिंक दिया हुआ है बच्चों, जिसमें आप पूरी कहानी को सुन सकते हैं, जिसको मैंने अपनी ही आवाज़ में रिकॉर्ड किया है। ठीक है, पूरी कहानी हम एक बार देख लेंगे। यहाँ यह कहानी बिहार के ग्रामीण परिवेश के गिर्द इर्द गिर्द घूमती है। गांव के एक युवक गोधन का मुनरी नामक लड़की से प्रेम है, जिससे नाराज़ होकर पंचायत ने उसका बहिष्कार कर रखा है। एक दिन मेले से गांव वाले सार्वजनिक उपयोग के लिए पेट्रोमैक्स, जिसे वहां के लोग आंगिक में Panchlight या Panchlight कहते हैं, खरीद कर लाते हैं। सभी उत्साह में हैं, लेकिन तभी पता चलता है कि इसे जलाना तो किसी को आता ही नहीं है। गांव वालों के भोलेपन और पेट्रोमैक्स जलाना ना आने के कारण हास्य की स्थिति पैदा होती है। दूसरे गांव के लोग उपहास करने लगते हैं। तब मुनरी अपनी सहेली के माध्यम से पंचों से कहलवाती है कि गोधन को आता है Panchlight जलाना। पंच लोग दूसरे गांव से Panchlight जलाने के लिए किसी को बुलाने की बेइज्जती से बचने के लिए अंततः गोधन को माफ़ कर देते हैं और उसका हुक्का पानी बहाल कर दिया जाता है और उसे सनीमा का गाना गाने की छूट मिल जाती है। संक्षिप्त रूप से आपने देखा बच्चों, कहानी इस तरीके से थी। कहानी के समाप्ति पर कहानी का उद्देश्य जरूर जानने का प्रयास करेंगे। तीन उद्देश्य इस कहानी के साथ चलते हैं बच्चों। पहला उद्देश्य, कहानी के माध्यम से लेखक ने ग्रामीण सुधार को दिखाने का प्रयास किया है, जहां आज आधुनिक युग में 1950-1955 के उस समय की स्थिति का वर्णन किया है, जहां भारत आज विकास की श्रेणी में है या विकासशील देशों की श्रेणी में है। भारत में बहुत विकास हो चुका है। आधुनिक युग की इस श्रेणी में भी बहुत से ऐसे गांव हैं जहां पर आज भी Panchlight का प्रयोग किया जाता है। दूसरा उद्देश्य है बच्चों कि आवश्यकता किस प्रकार किसी भी परंपरा को, किसी भी संस्कार को अनावश्यक सिद्ध कर देती है, यह हमने इस कहानी के माध्यम से देखा। और तीसरा महत्वपूर्ण उद्देश्य इस कहानी का बच्चों, ग्रामीण जीवन में जो आपसी वैमनस्य है, आपसी भेदभाव है, उस भेदभाव को भी समाप्त करने के लिए लेखक ने यहाँ पर उसका प्रयास किया है। तो तीन उद्देश्यों के साथ यह कहानी हमारी आज की समाप्त होती है। समाप्ति पर हम, हम कुछ प्रश्न अभ्यास करेंगे बच्चों, जो परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण है। इन प्रश्नों को आप ज़रूर तैयार करिएगा। देखेंगे हम पहला प्रश्न, कहानी का सारांश अपने शब्दों में आपको लिखना है, जैसा कि हमने कहानी का सारांश पढ़ा था। कहानी कला के तत्वों के आधार पर समीक्षा करनी है कहानी की। छह प्रकार के तत्व हमने पढ़े थे, उसके आधार पर हमें कहानी की समीक्षा करनी है। तीसरा महत्वपूर्ण प्रश्न, गोधन का चरित्र चित्रण परीक्षा में बहुत पूछा जाता है बच्चों, इसे ज़रूर याद करिएगा, ज़रूर तैयार करिएगा। और कहानी का अंत में उद्देश्य, जिसकी हमने यहाँ पर चर्चा की। इसी के साथ बच्चों हम अपनी कहानी यहीं पर समाप्त करते हैं और मैं आशा करती हूँ आपने पूरी कहानी को बड़े ही मनोरंजन तरीके से, बड़े ही अच्छे से, बड़े मन से सुना होगा, समझा होगा और कहानी से संबंधित प्रश्नों को भी आपने समझने का प्रयास किया होगा। आशा करती हूँ आप परीक्षा के आधार पर, परीक्षा के दृष्टिकोण के आधार पर इसकी तैयारी बहुत अच्छे से करेंगे। इसी के साथ धन्यवाद बच्चों।